सो गाइस जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि जेंग और उसके साथी तियान लू ऑक्शन हाउस से निकलकर किंग यून सेट की ओर जा रहे थे, लेकिन तभी बीच में उन्हें जुगे फेंग के लोगों ने घेर लिया था और उनके ऊपर अटैक करने लगे, पर जेंग उन सभी को हरा देता है और अपने साथियों के साथ वहां से भागने लगता है, लेकिन तभी जुगे फेंग वहां जाता है और वो भी जेंग के ऊपर अटैक कर देता है। जुगे फेंग जेंग को जान से मारना चाहता था, इसीलिए वो जेंग का पीछा करता है और उसके ऊपर अटैक करता है, लेकिन तभी सीनियर ब्रदर हुआ तियान मिंग वहां गया था। उसने जेंग और उसके साथियों को बचा लिया और उन्हें सेक्ट में लेकर आ गया। हुआ जेंग और उसके साथियों को डेमोनिक ऑरा सिलेक्शन के बारे में बताता है और फिर अब हम डीजल पीक के वाटरफॉल के पास जेंग को देखते हैं। वो अपने खरीदे हुए ब्लैक लेवल वेपन्स को मेल्ट करके देखना चाहता था कि उसके 50 वेपन्स को मेल्ट करने से उसे कितना तियान यान एसेंस मिलता है, इसीलिए अब जेंग सभी ब्लैक लेवल वेपन्स को मेल्ट कर देता है, जिससे उसे बहुत सारा तियान यान एसेंस मिलता है। जेंग अपने कॉन्शियसनेस स्पेस में चला जाता है और अपने कलेक्ट किए हुए तियान यान एसेंस से एजो ड्रैगन को अपग्रेड करता है। जेंग के पास इतना सारा एसेंस था कि वो एजो ड्रैगन के सौ ड्रैगन स्केलेटन को लाइट अप कर देता है, जिससे अब ड्रैगन बहुत ज्यादा पावरफुल हो चुका था। वो अपनी फिजिकल बॉडी छोड़ सकता था, इसीलिए अब जेंग भी बहुत खुश था। अगले सीन में हम डीजल पीक के ट्रेनिंग ग्राउंड का सीन देखते हैं, जहां पर टीचर लिंग यून और डीजल पीक के सभी डिसिपल्स थे। लिंग यून सभी से कहती है कि मैंने आज तुम सभी को यहाँ हेवन के फॉरेस्ट के डीमंस को मारने के मिशन के लिए बुलाया है। कुछ महीनों पहले डीमंस ने ईस्टर्न रीजन पर अटैक किया था और वो हार गए थे, लेकिन अभी भी वेदी सिटी के पास के हेवन फॉरेस्ट में बहुत से डीमंस जिंदा है और फॉरेस्ट में घूम रहे हैं। इसीलिए सेक्ट ने हर पीक से छह डिसिपल्स को चुनकर फॉरेस्ट में भेजने का फैसला किया है, जो फॉरेस्ट में जाकर डीमंस को खत्म कर सके। हमारी पीक से तीन इनर डिसिपल्स को चुना गया है और बाकी तीन को आउटर डिसिपल्स में से चुना जाएगा। डीमंस का नाम सुनकर आउटर डिसिपल में से कुछ पहले ही डर जाते हैं, जिन्हें देखकर दो इनर डीमंस जिनका नाम जुएंग और क्यू चेंग था, वो दोनों आउटर डिसिपल को डरते हुए देखकर हंसते हैं और कहते हैं कि इन आउटर डिसिपल्स को भी हमें ही संभालना पड़ेगा। सभी आउटर डिसिपल्स को डरता देख लिंग सभी से कहती है कि demon killing king Yun sect के डिसिपल के लिए बहुत जरूरी लेसन है और ये मिशन तुम सभी के लिए अपने आप को चेक करने का बहुत अच्छा मौका है। ये कहकर लिंग यून सभी को एक डीमन मॉन्स्टर दिखाती है। उस डीमन का डिमोनिक ऑरा चारों ओर फैला हुआ था, जिससे बहुत सारे डिसिपल्स को प्रॉब्लम होने लग गई थी। तभी हमें जेंग को दिखाया जाता है, वो भी डेमोनिक ऑरा को महसूस करता है, जिससे उसकी भी हार्ट बीट बढ़ जाती है। लिंग यून सभी डिसिपल से कहती है कि जो भी डिसिपल इस डीमन के डेमोनिक ऑरा डोमेन के अंदर जाकर डीमन के सबसे पास जाएगा। वो हेवन फॉरेस्ट के मिशन के लिए चुना जाएगा। डीमन मॉन्स्टर जोर से चिल्लाता है, जिससे एक डिसिपल्स डरकर नीचे गिर जाता है और रेंग कर पीछे की ओर जाने लगता है। लिंग सभी डिसिपल्स से एक एक करके डेमोनिक ओरा डोमेन में एंटर होने के लिए कहती है, इसीलिए अब एक डिसिपल ओरा की ओर बढ़ता है, लेकिन ओरा डोमेन में कदम रखते ही वो नीचे गिर जाता है और अपने घुटने टेक देता है। लेकिन तभी आउटर डिसिपल्स में से एक डिसिपल बाहर आता है, जिसका नाम हाओशी था। वो ड्रीजल पीक के डिसिपल्स से सबसे अच्छे डिसिपल्स में से एक था। हाओ डोमेन में अंदर जाता है, वो डोमेन में आगे बढ़ रहा था, तभी उसे कुछ इल्यूजन होने लगते हैं और वो रुक जाता है, उसके हाथ कांपने लगते हैं, लेकिन फिर भी वो अपने घुटने नहीं टेकता और खड़ा रहता है। बाकी के डिसिपल्स उसे देख कर कहते हैं कि आउटर डिसिपल्स में हाओ सबसे पावरफुल डिसिपल है, लेकिन तभी एक डिसिपल कहता है कि तुम गलत कह रहे हो, पहले हाओ सबसे पावरफुल था, लेकिन इस बार नया डिसिपल लुओ जेंग आया है और अब वो सबसे ज्यादा पावरफुल है। उसने आते ही हेवन लेवल की टेक्निक को हासिल किया है। हाओ उन सभी की बातें सुनकर बहुत नाराज होता है, क्योंकि जब से जेंग आया था तब से वो जेंग से जलता था, क्योंकि उसे ही हमेशा सबसे आगे रहना था। लेकिन अब जेंग की बारी थी और उसने भी डेमोनिक ओरा डोमेन में कदम रख लिया था। वो आगे बढ़ते हुए सीधा मोस्टर के करीब चला जा रहा था। तभी हाँ उसे देखकर सोचता है कि आज मैं देखना चाहता हूँ कि तुम्हारे अंदर मुझसे आगे निकलने के लिए क्या एबिलिटीज है और क्या तुम आउटर डिसिपल्स में नंबर वन बनने के लायक हो या नहीं। जेंग लगातार मोस्टर के करीब जा रहा था, तभी डीमन मोस्टर अपना ओरा छोड़ता है, जिससे जेंग का सर दर्द करता है। लेकिन जेंग सोचता है कि ये बस एक डीमन है और मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ये सोचकर जेंग फिर से आगे बढ़ने लगता है, लेकिन अब लिंगयुन जेंग को वार्निंग देती है कि मैंने अभी तुम्हारी स्ट्रेंथ को मंजूरी नहीं दी है, इसीलिए इस मोस्टर को उकसाने की कोशिश मत करना। अब जेंग मोस्टर के बहुत करीब आ चुका था और इतने करीब आने के बाद उस मोस्टर का डेमोनिक ओरा बहुत ज्यादा बढ़ चुका था, जिससे अब जेंग को इल्यूजन होना शुरू हो जाते हैं। डीमन मोस्टर जेंग के माइंड से खेलता है और जेंग को लगता है कि वो डीमन मोस्टर उड़कर ऊपर जा रहा है और अपनी चेन तोड़ दी है। जेंग अभी बस अपनी जगह पर खड़े होकर ये सब होते हुए देख रहा था, उसे पता नहीं था कि ये सब क्या और क्यों हो रहा है। तभी डीमन मोस्टर जमीन को तोड़ देता है और जेंग को छोड़कर सभी डिसिपल्स मेघमा में गिरकर मर जाते हैं। जेंग सभी डिसिपल्स को मरते देख रहा था, तभी मोस्टर मोकेन के पास जाता है और उसे अपनी पूंछ से मारकर नीचे गिरा देता है। वो मोकेन को अपने पैर से कुचलने वाला था। मोकेन जेंग से मदद मांग रहा था, लेकिन फिर भी जेंग खड़े होकर बस ये सब देख रहा था। मोस्टर मोकेन को भी मार देता है, जिसे देखकर जेंग को बहुत गुस्सा आता है। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वहाँ क्या हो रहा है। तभी अब वो मोस्टर लिंगयुन को उठाकर खाने लगता है। लिंगयुन जेंग से भागने के लिए कहती है और कहती है कि तुम्हारे पास इतनी ताकत नहीं है कि तुम डीमन को हरा सको, लेकिन अब वो मॉन्स्टर लिंग यून को भी खा जाता है। वहाँ चारों ओर आग लगी हुई थी और जेंग को पता नहीं था कि वहाँ क्या चल रहा है, क्योंकि सभी बहुत तेजी से मर रहे थे। लेकिन अब जेंग को गुस्सा आ जाता है और अपने नाइफ को बाहर निकाल कर मॉन्स्टर पर अटैक करता है। लेकिन तभी वो मॉन्स्टर अपने आगे एक पोर्टल खोलता है जिसके अंदर से बहुत सारी डीमन बेड्स निकलती है। वो डीमन बेड्स जेंग को काटने लग जाती है, जिससे जेंग घायल हो जाता है और नीचे गिर जाता है। उसे लगता है कि वो उस डीमन मॉन्स्टर को नहीं हरा सकेगा। जेंग नीचे गिरकर अपने कॉन्शियसनेस स्पेस में चला जाता है, जहां उसे लिंग यून दिखती है, जो उसे कहती है कि जब तुम किसी डीमन का सामना करते हो तो तुम्हें बिल्कुल शांत दिमाग से लड़ना होता है। ये कहकर लिंग यून जेंग की चेस्ट पर हाथ रखती है, जिससे उसका दिल फिर से धड़कने लग जाता है और वो फिर से जाग जाता है। लेकिन इस बार जेंग अपने दिमाग को शांत करता है और खुद को रियल्म ऑफ सेल्फलेसनेस में लेकर चला जाता है। उसे समझ आ जाता है कि उसने जो भी देखा वो एक इल्यूजन था। वो समझ जाता है कि जब सोचने के लिए कुछ नहीं होता है तब मन अपनी अपीयरेंस दिखाता है। हेवन और इंसान एक दूसरे से अलग नहीं है, फिर भी अपने आप से बेखबर है। इसीलिए अब जेंग समझ जाता है कि इल्यूजन के अंदर ही उसे डीमन मॉन्स्टर को हराना होगा। इसीलिए अब जेंग अपनी पावर्स का यूज करता है और अपनी स्पीड से मॉन्स्टर पर अटैक कर देता है। वो मॉन्स्टर को बहुत मारता है और लास्ट में उसके ऊपर अपनी ड्रैगन स्केल पावर से अटैक करता है, जिससे वो मॉन्स्टर और साथ में उसका इल्यूजन दोनों खत्म हो जाते हैं। जेंग अब इल्यूजन से बाहर आ चुका था। उसे टीचर लिंग यून का एक बड़ा अवतार दिखता है, लेकिन थोड़ी देर में वो गायब हो जाता है और जेंग भी रियल वर्ल्ड में अपनी आंखें खोलता है। जेंग अपने सामने डीमन मॉन्स्टर को देखता है जो अभी भी पहले की तरह बंधा हुआ था, पर अब वो जेंग के सामने झुक गया था और कोई हरकत नहीं कर रहा था, क्योंकि जेंग उसे उसी की दुनिया में पीट चुका था। इसीलिए वो मॉन्स्टर जेंग से डर कर उसके सामने झुक गया था। रियल वर्ल्ड में आकर जेंग को समझ आ गया था कि उसने जो भी देखा और महसूस किया वो सब एक इल्यूजन था और वो ड्रैगन के डेमोनिक ऑरा की वजह से हुआ था। सभी डिसिपल सब जेंग को और उसके कारनामों को देखकर चौंक गए थे, क्योंकि जेंग डेमोनिक ऑरा डोमेन के आखिरी सर्किल में गया था और उसने डीमन मॉन्स्टर को भी हरा दिया था। इसीलिए सभी डिसिपल्स चिल्लाकर जेंग को चीयर कर रहे थे। वो सभी जोर जोर से कह रहे थे कि जेंग ही आउटर डिसिपल्स में फर्स्ट पोजीशन के लायक है। मोकेन जेंग के पास आकर उसे कहता है कि तुम बहुत ज्यादा बहादुर और ताकतवर हो, तुमने तो डीमन मॉन्स्टर को भी घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। अब सभी डिसिपल जेंग को अपना आइडल मानने लग गए थे और वो उसे उठाकर उसे चीयर कर रहे थे, जिससे जेंग को भी बहुत मजा आ रहा था। दूसरी ओर लिंग यून भी जेंग को देखकर बहुत खुश थी। वो अपने आप से कहती है कि मैंने जैसा सोचा था जेंग ने वैसा ही किया और मुझे निराश नहीं किया। लेकिन लिंग यून ने जेंग की ऑरा को अचानक बढ़ते हुए महसूस किया था, जैसे वो अचानक से इनफाइनाइट ट्रू एसेंस के साथ मिल गया हो और वो समझ नहीं पा रही थी कि अचानक से ऐसा कैसे हो गया था। दूसरी ओर आओ को भी अब जेंग से बहुत ज्यादा जलन हो रही थी और वो जेंग को खुद से ज्यादा पॉपुलर देखकर नाराज हो रहा था। साथ ही ड्रीजल पीक के इनर डिसिपल्स भी जेंग की काबिलियत से खुश नहीं थे। इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।
गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.